के पाल ही में सरकार की ओर से हमारे देश के दूसरे लोखपाल की नियुकती की गई है जिसके बाद जो पूरा मामला है बहुत ज़्जाधा चर्चा में आगया है तो आज इस वीडियो में हम इसी पूरे विशय पर लोखपाल का जो पूरा टॉपक है उस पर बात करेंगे उस सबसे पहले विडियो की रूप रेखा पर एक बार बात कर लेते हैं तो सबसे पहले विडियो में हम जानेंगे कि जो नई नियुक्ति हुई है वो नई नियुक्ति किसकी हुई है उसके बारे में बात करेंगे दूसरी जो नियुक्तियां की गई है उनके बारे में भी समझेंगे लोगपाल की भारत में प्रश्ट भूमी क्या रही है बैगराउंड क्या रहा है उस पर बात करेंगे लोगपाल की संदरश्चना के तरह की होती है structure क्या होता है कौन कौन से लोग उसमें शामिल होते हैं उनकी न्यूकती कैसे होती है उस पर भी बात करेंगे और अंत में भारत में लोगपाल का छेत्रा धिकार और उनकी शक्तियां क्या होती है उस पर भी बात होगी और एक सवाल पर भी चर्चा होगी सवाल आपका prelims का है और आप विडियो में बताए गए तत्यों के अधार पर इस सवाल को आसानी से सॉल्व कर सकते हैं इसके अलावा है जो पूरा टॉपिक है आप इसे जी एस पेपर 2 से जोड़ कर देखेंगे महाँ पर आपको इंडियन पॉलिटी का सेग्मेंट दिखाई दे जाएगा चलिए यहां से हमने विडियो का इंट्रडक्शन देख लिया आप विडियो के शुरुआत करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं नई नियुक्तियों के बारे में सबसे पहले बात करेंगे कि किस व्यक्ति को हमारे नए देश के दूसरे लोगपाल के तौर पर नुक्त किया गया है तो जुलाई 2022 में उनके रेटार्मेंट के बाद अब उन्हें 2024 में लोगपाल के अध्यक्ष के तौर पर नुक्त किया गया है इसके अलावा इससे पहले अगर बात करें तो इससे पहले न्यायमूर्ति पिनाकी चंद्रगोश वो हमारे देश के पहले लोगपाल थे जिनकी न्यूक्ति जो हुई थी 2019 के आसपास हुई थी और वो 27 मार्श 2022 को अपने पद से जो है रेटायर हुए थे तो 27 मार्श 2022 को जब उन्होंने लोगपाल का पद छोड़ा था तो उसके बाद से भारत में कोई भी लोगपाल मौजूद नहीं था और उसके बाद से अब दो साल बाद भारत में लोगपाल की जो है न्यूक्ति की गई है इसके अलावा कुछ दूसरी न्यूक्तियां भी आपका देखने को मिली है जैसे उच्छ न्यायले हाई कोट के पूर्व न्यायधीश लिंगपा नरायन स्वामी इसके अलावा संजय न्यायक सदस्य होते हैं तो तीन यहाँ पर न्यूक्त किये गए हैं तो चौथा कौन है चौथा है पहले से मौझूद है चौथे व्यक्ति का जो नाम है वो है न्यायमूर्ति प्रदीप कुमार मोहंती तो यह जो आपका लोगपाल है उसके पहले जूडिशल मेंबर के थोड़े समय के लिए कारेवाहक जो आपकी लोगपाल थे वो आपका प्रवीन कुमार मोहंती थे तो प्रवीन कुमार मोहंती आपका एक्टिंग लोगपाल के तौर पर काम कर रहे थे लेकिन आप सरकार की ओर से एक फुल टाइम लोगपाल की न्यूक्ति कर दी गई है तो स्वीडर में देखने को मिलती है तो स्वीडर में पहली बार आपका लोकपाल का जो आफिस है उसकी परिकलपना की जाती है इसके बाद गुयाना ऐसा पहला विकसित विकासील देश था पहली इसी डिवलपिंग कंट्री थी जहां पर लोकपाल के पद का सरजन किया गया था 1966 1966 में जिसे पहाँ पर Ombudsman के नाम से जाना जाता था इसके बाद दुनिया की कई डिवलपिंग कंट्री ने आपका गुयाना को फॉलो किया जैसे की मौरीशियस हो गया सिंगपर हो गया मलेशिया हो भारत हो गया भारत में भी इसी के मॉडल को अपनाया गया भारत में आप बात करें तो भारत में जो इसका पहला विचार है वो सबसे पहले Ombudsman के तौर पर 1960 के दर्शक में शामनी आता है यानिकि जिस दर्शक में आपका गुयाना में पहले Ombudsman की न्यूप्ति की गई थी इसके बाद वर्ष 1968 में लोगसभा में लोगपाल विध्यक पारित होता के आठ बार इसको पेश किया जाता है लेकिन एक बार भी ये विध्यक पारित नहीं हो पाता है इसके बाद देशपर में आंदोरन होते हैं और आंदोरनों का ये परिणाम रहता है कि सरकार दौरा अंतिताह 2013 में इस संबंध में एक विध्यक पेश किया जाता है और ये वि रहमती है वो प्रदान कर देते हैं और 16 जनवरी 2014 को इस पूरे कानून को लागू कर दिया जाता है इसके बाद 2016 में एक संचोधन कानून भी आता है जिसके माध्यम से लोगपाल का जो पद है उसको अपना मौजुदा स्वरू प्राप्त होता है तो यह हमने इसके पूरे बै चर्क्र का रहता है उसको भी आप यहाँ पर समझने की कोशिश करें तो बहुत सा दस्य का है यानि कि एक से ज्यादा member यहाँ पर आपको दिखाई देंगे इसमें total आपको 9 members दिखाई देते हैं पहले होते हैं आपके chair person जिन्हें आप लोगपाल ही कह सकते हैं इसके बाद बारी आती है 8 members की तो अधिकतम 8 members यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे और इन 8 members में से 4 member आपके judicial member होते हैं चार member आपके non-judicial member होते हैं सबसे पहले chair person की अगर आप बात करें तो जो chair person होता है जो लोगपाल होता है वो या तो भारत का पूर्व मुख्य न्यायधीश हो सकता है या फिर सर्वोच न्यायले का पूर्व न्यायधीश हो सकता है तो जो है supreme court का या तो judge हो सकता है या फि justice हो सकता है उसी व्यक्ति को हमारे लोगपाल के तौर पर नियुक्त किया रह सकता है इसके अलावा जो अधिक्तम आठ सदस है उसमें से जो आधे members यानिके 4 members जो है वो आपका judicial members होने चाहिए इसके अलावा जो 50% सदस से है यानिके जो आधे सदस से है वो आपका schedule cast schedule tribe से हो चाहिए ओबीसी से होने चाहिए अन्य पिशड़ा वर्क से होने चाहिए अलपसंख्यक वर्क से होने चाहिए महिला category से होने चाहिए तो यहाँ पर इस तरह की संरशना आपका decide किया गया है इसके अलावा लोगसभा के जो chairperson होते है उनके जो सदस्य होते है उनका कारेकाल बिसिकली 5 सालों का होता है या फिर वो 70 वर्ष की उम्रता कि पूरे पद पर विराजित हो सकते हैं तो जो भी पहले आ जाता है वहाँ पर उनको अपना पद छोड़ना पड़ता है इसके अलावा सदस्यों की जो न्यूक्ति है वो एक चैन समिती के द्वारा सबसे पहले च होता है उसके लिए जो चैन समिती बनती है उसमें कम से कम आठ वेक्तियों का होना अनिवार है और एक सर्च पैनल का भी गठन किया जाता है जो की अलग अलग नामों पर विजार करता है तो यह बेसिकली हमने संरशना पर बात कि कि इसमें जो है लोगपाल का स्ट्रक्चर क आप बात करें तो प्रधान मंत्री इसके छेतर अधिकार में शामिल है इसमें मंत्री शामिल है संसद शामिल है संसद के सदश्य शामिल है ग्रूप A, ग्रूप B, ग्रूप C, ग्रूप D के जो अधिकारी है वो यहाँ पर शामिल किया जाते हैं जो आपका All India Services है उनके Members यह गया है इसके अलावा लोगपाल का प्रधान मंत्री पर शेतर अधिकार केवल बरश्टाचार के उन मामलों तक सीमित है निके केवल उनहीं मामलों तक आप जो है लोगपाल प्रधान मंत्री की मामले में हस्तक्षेप कर सकता है जाच कर सकता है जहां पर यह मामले इन्वाल नहीं है कौन-कौन से टॉपिक इसमें हो गया आपका अंतराश्टी संबंध इसके अलावा इसमें आपका जो इंटर्ण सेक्यॉरिटी है लोक व्यवस्था है परमाडू उर्जा है और अंतरिक्ष है तो यह जो आपके टोटल पांच जो टॉपिक है अगर इनमें से किसी माम मामला आता है तो आपका लोकपाल जाच नहीं कर सकता इसके अलावा अगर कोई भी मामला आता है तो वहां पर लोकपाल जाच कर सकते हैं यानि कि आगर कोई मामला आता है मालीजे परमाडू उर्जा को लेकर प्रधान मंत्री पर यह आरोप लगता है कि प्रधान मंत्री न लोगपाल का छेतराधिकार लागु नहीं होता है. क्योंकि हमारे जो संसद हैं, हमारे जो मेंबर उफ पारलमेंट हैं. उन्हें हमारे समधानकी माध्धियम से विशेश अधिकार प्रदान किये गये हैं. समधानकी अनुछध 151 के माध्धियम से. तो यह basically आज का हमारा topic हुआ हमने लोगपाल के छेत्राधिकार और उसकी शक्तियों के बारे में भी बात कर ली है अब अन्त में हम इस पूरे topic से जोड़े एक सवाल पर भी चर्चा कर लेते हैं तो आज का जो हमारा सवाल है उसमें आपसे पूछा गया है कि किसे देश के पहले लोगपाल के तौर पर न्यूक्त किया गया था हमारे option है option A कपिल से बल, option B रंजन गोगोई, option C अजय मडी करवार, खानविलकर या फिर option D पिनाकी चंद्रगोश तो इसका जो सही जवाब है वो जल्दी से आप comment box में लिखेंगे, बहुत आसान सा सवाल है, अगर आपने वीडियो को ध्यान से देखा है तो आप आसानी से सवाल के जवाब को दे सकते हैं इसके लावा मुझे उमीद है कि वीडियो आपको पसंद आई होगी और अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजेगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजेगा, अपने साथियों को हमारे चैनल के बारे में, हमारे वीडियो के बारे में बताइएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं और आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजेगा मिलते हैं आपसे कल तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए ध्यान रखिए पढ़ते रहिए अनिवाद झाल